दोस्तों आज के इस वीडियो में सीखेंगे हम प्रश्नावली 1.2 का कक्षा 10 का प्रश्न संख्या 5 को हल करेंगे। तो आइए हम इसको हल करते हैं। क्वेश्चन है हमारा, जांच कीजिए कि किसी प्राकृत संख्या n के लिए संख्या 6n अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है। इसको हम बेसिस से आपको समझाएंगे। क्वेश्चन आप गौर से पढ़िए, उसके बाद समझ जाएंगे। देखिए प्राकृत संख्या क्या मतलब होता है, देखिए इस टाइप अगर क्वेश्चन रहे तो सबसे पहले क्या करना है, इसको इसको करना है आपको अभाज्य गुणनखंड। ठीक, इसको बारीकी से हम समझाते हैं आपको। देखिए छः जो है ना, छः, इसको अभाज्य गुणनखंड करेंगे। ठीक, तो क्या हो जाएगा, दो तिया छः। देखिए शून्य पर वही संख्या समाप्त हो, हो सकता है जो संख्या में दो एवं पाँच दोनों उपस्थित हो। ठीक, क्या हो, दोनों उपस्थित हो। ठीक है ना, उपस्थित हो, वह संख्या क्या होगा, जीरो पर समाप्त होगा। ठीक, जीरो पर समाप्त होगा। ठीक है ना, ये आपको ट्रिक रखना होगा, समाप्त होगा। ठीक, ऐसे ही बनेगा। तो देखिए इसका छः का जब अभाज्य गुणनखंड किए हम, तो इसमें दो तो आ रहा है, पाँच नहीं आ रहा है, यानी दो है इसमें उपस्थित और पाँच उपस्थित नहीं, तो ये संख्या शून्य पर समाप्त नहीं होगा। यही हमें लिखना है। ठीक, यही बोल रहा है छः एन अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है। कोई दिक्कत नहीं, इसको हम हल करते हैं। लिखेंगे हल, लिखेंगे छः एन बराबर इसका अभाजन क्या है, दो गुने तीन। ठीक, इसके पावर एन। ठीक है, यहाँ लिखेंगे यदि किसी संख्या के अभाज्य गुणनखंड में दो एवं पाँच उपस्थित हो, वह संख्या वह संख्या जीरो पर समाप्त समाप्त हो सकता है। ठीक, देखिए इसमें दो है, पाँच नहीं है, है ना, तो लिखेंगे इसलिए छः एन में पाँच उपस्थित नहीं है, ठीक ठीक ना, छः एन में पाँच उपस्थित नहीं है, इसलिए छः एन जीरो पर समाप्त नहीं होगी। ठीक, ये आपको लिख देना है, ये हो गया आपका प्रूव्ड। ठीक, ये आपको लिख देना है, इसी पे आपको मार्क्स मिल जाएगा फुल का फुल, एक भी नंबर नहीं कटेगा। ठीक है, आई होप अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल दबा देना, ताकि आपको हर न्यू वीडियो आप तक पहुंचे। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।